गूड मॉर्निंग इडिया कैसे हूँ बच्चो मेरे प्यारो मेरे दुलारो मेरे आंगों के तारो आशा करता हूँ सब घर में होंगे सुरक्षित होंगे स्टेट होम स्टे सेफ बी सेफ कल मेरे एक महान स्टूडेंट ने जो 12 तो करी साइंस है और आप में हिंदी कर रहा है उसने मुझसे कल हिंदी के दो कुछे और चैलेंज दिया कि अगर मैं गलत जवाब दूँ तो आपको यूट्यूब पर अपने पोस्ट करने पड़ेंगे तो आप डिसाइड कीजिए मैंने गलत जवाब दिया यह सही जवाब दिया उसका फर्स्ट प्रशन था कि उसने कपड़े धोए इस वाक्य का क्या अर्थ है तो मैंने भी बड़ा सीधा सा बता दिया वह यह उसने कपड़े धोए इस वाक्य का अर्थ है कि वो अभी कुआ रह लेकिन उसने इसके जवाब गलत बताए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे जरूर बताईएगा कि क्या मैंने ये सही जवाब बताई या गलत जवाब बताएगा स्टार्ट करते हैं हिंदी से भूंकर फिजिक्स पर आते हैं आज के हमारे टॉपिक है एरिया वेक्टर और इलेक्रिक फ्लक्स बहुत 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 इंपोर्टन टॉपिक हैं बचोई एरिया वेक्टर और इलेक्रिक फ्लक्स अगर ये टॉपिक आपने समझ लिए तो आपक होता है area vector का आप लोग तो science student हो आप लोग ने पढ़ा हुआ है कि area to scalar quantity है भही हम physicians है हम physics पढ़ाते हैं हम किसी को भी कुछ भी बना सकते हैं अगर मैं चाहूं तो आपका भी मुर्गा बना सकता हूं लेकि नहीं अभी तो आप student हो पहला आप 12 पास कर लो फिर देसाइड करेंगे बात करते हैं area vector की area vector exactly होता क्या है देखिए अगर मैं बात करूँ इस rectangular surface की ये rectangular surface है इसकी दो surfaces है obviously अगर मैं यहाँ पर कुछ लिखूंगा तो वो मुझे चाहे इसको मैं कितना भी जादा transparent बना लूँ चाहे इसको मैं कितना भी जादा पतला बना लूँ इसकी दो surfaces ही रहेंगी यहाँ पर लिखा हुआ 100% यहाँ नजर नहीं आएगा और अगर मैं यहाँ पर कुछ लिख दू तो आपको लोगों को नजर नहीं आएगा इसकी दो surfaces है जब दो surfaces है तो इसके दो ही area vector होंगे तो बात करते है exactly area vector है क्या see this ही बात है कि अगर मैं एक line लूँ अगर मैं एक pen लूँ अगर मैं कुछ भी लूँ और इसको मैं इसमें से pierce करा दूँ means इसको अगर मैं से pass करा दूँ तो यह पन्ने पर perpendicular हो गया यह 90 degree हो गया और यह में दिखाता है क्या magnitude of area and also direction area vector का मतलब क्या हुआ एक ऐसी line फिर से बो एरिया vector का मतलब क्या हुआ एक ऐसी line जो इस पन्ने पर perpendicular है अब आपको मैंने क्या बोला पन्ने की दो surfaces हैं जी हाँ दो surface हैं तो क्या हुआ इस तरफ की बात करेंगे तो उस dir imaginar परकरेंडीकुलर इस तरफ की बात करेंगे तो इस dir Argentina परकेंडीकुलर तो इसका मतलब क्या हुआ area vector बचो सिदी-सिदी बात करें एक ऐसी line है जो किसी भी surface पर क्या होती है perpendicular इसको हमने यूज क्यों करा भाई आज सीधी सीधी बारिश नीचे आ रही है there is no wind, there is no breeze कोई हावा नहीं चल रही, बिलकुल इशारत है अब मैं आपको बोलूँ कि इस पन्ने को आप कैसे रखो उस बारिश में छट पर जाके कि ये पन्ना कम से कम भीगे ये पन्ना कम से कम भीगे तो आप इस पन्ने को ऐसे रखोगे तो ये तो बहुत जल्दी भीग जाएगा obviously इस पन्ने को आप ऐसे रखना चाहोगे अब ये ऐसे वैसे यूँ हमें तो समझ मातनी क्या है तो सीधी सीधी बात है हम इसको ऐसे रखेंगे हम कैसे रखेंगे हम इसको ऐसे रखेंगे कि इस पन्ने को हमने रखा ताकि ये जो लाइन है जिसको हमने बोला area vector ये बारिश की बूंदों की direction में कैसे हो जाए जी हाँ अगर ये दोनों एक दूसरे के parallel होगी या anti-parallel होगी बारिश ऐसे है area vector ऐसे है या बारिश ऐसे है और area vector भी ऐसे है ऐसी condition में बारिश बहुत जल्दी भिगो देंगी इस पन्ने को इस surface को तो कहने का मतलब ये है कि जब area vector की direction इस बारिश की direction के parallel या anti-parallel होगी तो maximum number of drops या maximum number of rain drops इस पन्ने को भीगोएगी लेकिन जब ये area vector इस बारिश की बूंदों की direction के perpendicular होगा तो भीगने के chances minimum है और most is zero है identical conditions में बेगे there is no identical conditions in physics तो इसका मतलब क्या हुआ area vector काफी हग तक आप समझ गया होगे चलिए मुझे बताइए ये मेरा white board है इस पर area vector क्या होगा ये रहा इस पर area vector क्या होगा ये रहा अगर बात करूँ मेरा हाथ ऐसे है इस पर area vector क्या होगा ये रहा हमेशा perpendicular अगर मैं हाथ को हलक असा tilt कर दूँ जुका दूँ तो area vector क्या होगा ये रहा बही area vector ऐसे है अगर मैं हाथ को तिर्चा कर दूँगा इसे भी शोग हुआ है तो चाहिए आप ds बोल दो da बोल दो most popular ds है आगे हम वर्ड यूज करें में surface integral तो वहां पर ds हम वर्ड यूज करते हैं तो ds equals to ये है area vector अब आपको पता है कि vector के अंदर दो चीज़े होती है एक है उसका magnitude और एक है उसकी direction ये है area vector इसको दो parts में split कर दिया ये है उसका magnitude और ये है उसकी direction n-cap क्या हुआ unit vector n-cap क्या हुआ unit vector एक ऐसा vector जिसका magnitude कितना है one whose direction is perpendicular to the surface that surface about which we are discussing कोई भी अगर surface है अगर बात करूं मैं board की तो आपको बताया ये area vector है अगर बात करूं board की पिछले surface की तो area vector भी परड़ जाएगा यहां की बात करूं जो आपको surface दिखाई दे रही है area vector हो गया यह अगर यह वाली surface दिखाई दे रही है area vector यह surface पीछे चली गई तो इसका area vector भी पीछे उस तरफ की तब तो perpendicular होता है हमेशा area vector की direction और यह आपके पास definition है यह आप learn कर लिजेगा तो आपको काम है मेरा समझाना याद कर लेंगे आप लोग खुद examination point of view से तो area vector का मतलब समझ गए होंगा I think एक बार दुबारा बताता हूं कि अगर हमारा page ऐसे है तो area vector ऐसे है ऐसी condition में अगर अगर बारिश की बूंदों की नफात करूं बारिश की बूंदे ऐसी हैं सीधी हैं तो area vector के उपर 90 degree का angle बना रही है ऐसे में chances है कम से कम इस page का भीगना लेकिन अगर मैं इस area vector को ऐसे कर दूं तो बारिश की बूंदों के यह तो parallel हो जाएगा या फिर anti-parallel 180 बनाएगा या zero degree ऐसी condition भीगने के chances उस बारिश की बूंदों से maximum है तो यह कहलाता है आपके पास area vector और area vector से related ही है बच्चो electric flux जैसे कि अभी आपको मैंने बताया बताओ कि अगर page ऐसे है तो कितनी बारिश की बूंदों ने इस page को touch करा सबूस कीजिए 100 तो वो हो गया flux अगर मैं इसको हलका सा तिरचा कर दो ओविसली सो से तो कुछ कम होंगी निन्याणवें अठाणवें सताणवें छ्याणवें पिच्चाणवें कुछ भी 60 चालिस तो उस ते में electric flux कितना हो गया चालिस अगर मैं इसको और जादा टिल्ट कर दूँ बीस और जादा टिल्ट कर दूँ ग्यारा नो आठ साथ छे पांच चार्टिन दो एक जिरो अगर बिलकुल ऐसे लिया होगा ये बहुत जादा थिन होगा बहुत जादा पतला होगा तो obviously कितना electric flux हो जाएगा जिरो तो आपने किसी पन्ने को अगर में किसी अपने rectangular surface को ऐसे रखता हूं तो obviously maximum lines इस page को काटेंगी ऐसा क्यों हो रहा है देखिए ये इसका area vector हो गया ये इसका area vector हो गया area vector की direction और electric field की direction एक दूसरी के parallel है जैसे आपको बारेशी केसम बतायाता है एक दूसरी के parallel है ऐसी condition में theta कितना बना 0 जब भी दो चीज़े parallel होती है theta बनता है 0 theta आपको मैंने क्या बताया angle between direction of electric field direction of electric field and direction of area vector area vector भी उसी direction में है जब theta 0 होगा तो electric flux होगा maximum औ और मैं इसको ऐसे रख दूँं ऐसे तो area vector हो गया ऐसे area vector हो गया इस तरिके से और electric field होगी ऐसे एरिया वेक्टर हो गया आपका ऐसे और इलेक्ट्रिक फिल्ड हो गई ऐसे ऐसी कंडिशन में एंगल बन रहा है 90 डिग्री गा और पेपर आजाएगा आपका इस तरीके से तो इस तरीके से लाइन्स के काटने के चांसे और मोस्ट जीरो है या फिर मेनिमम है तो इसका मतलब क क्या हुआ कि अगर आपके पास थीटा की वैलियू आती है जीरो तो फ्लक्स आएगा मैक्सिमम और अगर थीटा की वैलियू आती है 90 तो फ्लक्स आपके पास आएगा जीरो तो यहां पर यही है एलेक्ट्रिक फ्लक्स ओवर एन एडिया इन एलेक्ट्रिक फिल्ड रिप्र सिलिंडर हो सकता है, कौन हो सकता है, क्यूब हो सकता है, फ्रस्टम हो सकता है, स्फेर हो सकता है, हैमिस्फेर हो सकता है, पिरामिड हो सकता है, बट स्वेवर, कोई भी फिगर हो सकती है, 2D, 3D, कोई भी फिगर हो सकती है, उसको कितनी लाइन्स काट रही है, अगर उसको 100 lines काट रही है तो electric flux 100 हो गया, 90 काट रही है, electric flux 90 हो गया, 0 काट रही है तो electric flux भी 0 हो गया flux 0 कब होगा, जब theta होगा 90, किसके इसके बीच का 90, area vector और electric field का और अगर theta होगा 0, तो flux भी होगा maximum, आप याद करों कि ऐसी कौन सी trigonometry quantity है, जब 0 theta होता है, theta अगर angle 0 होता है, तो value maximum होती है, और जब 90 होता है, तो value minimum होती है, absolutely right, आपने सही पहचाना, सही पकड़े हैं, वो है अपने बस cos theta तो flux को हम किस से लिखाते हैं, phi E से, E हमने इहां पर इसलिए लगाया है, आगे के chapters में आप पढ़ेंगे कि magnetic flux भी होता है, वहाँ पर हम word use करेंगे B, तो E dot ds, dot का मतलब आपको याद होगा, cos theta होगा करता था, phi E का मतलब आगया, E ds cos theta, trigonometric quantity की कोई unit नहीं होती है, area के लि न्यूटन पर कूलम लगा दिया, क्योंकि inverse वाले चीज़ें end में लिखते हैं, तो इसका unit i न्यूटन मीटर स्क्वार पर कूलम, आशा करता हूँ, आज ही class समझ में आई होगी, अगर पसंद आई हो तो like कर दीजेगा, जादा पसंद आई हो तो subscribe कर दीजेगा,